ज़हिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे क्रांतिकारी के विशे में जानने वाले हैं, जिनोंने सिर्फ 18 साल की उमर में, जिस उमर में लोग अपने भविश्य के लिए, अपने फ्यूचर के लिए तैयारिया करते हैं, 18 साल की उस उमर में उन्होंने मात्री भू के लिए बलिदान दिया और हसी हसी फांसी के फंदे पर जूल गए, एक ऐसे ही क्रांतिकारी थे, जिनका नाम था खुदिराम बोस, आज के इस वीडियो में हम लोग खुदिराम बोस के बारे में ही जानने वाले हैं, तो चलिए, देरीना करते हुए, हम हमारा आज का ये व सिर्फ 18 साल की उमर में उन्होंने मात्री भूमी के लिए कुरबानी दी अपनी और जो बिटिश जज डॉगलस किंग स्वोर्ड जिसकी हत्या के लिए उन्होंने प्रयास किया था, हाला कि वह विफल रहे थे अपने इस प्रयास में, लेकिन इसके चलते बिटिश शरकार न तो खुदिराम बोस का जन्म सन 1889 में मीदनापूर डिस्ट्रिक्ट के एक छोटी सी गाउ में हुआ था, यानि कि जिसको अभी हम मेदिनिपूर डिस्ट्रिक्ट के नाम से जानते हैं परश्टी मंगाल के, वहाँ पे सन 1889 में खुदिराम बोस का जन्म हुआ था, हाला कि का काव था इसके बढ़ने के पीछे एक बड़ी वजा थी श्री ओरोविंदो और सिस्टर निवेदिता की जो मिदनापूर में जो उनके जो सभा हुए थे जहां पर उन्हें लेक्चर्स दिये थे उन्ही को सुनकर खुदी राम आकरशित हुए रेवलुशनरी और ये उनको कुछ कर दिखाना है तो इसके बाद यहां पर देखिए ये हैं श्री ओरोविंदो और सिस्टर निवेदिता इनके ही जो लेक्चर्स थे इनके ही जो सभा को जब उन्होंने विजिट किया था खुदी राम पोस ने उसके बाद ही वे देश के लिए मतलब दिवास शरूब जो आंदोलन हुए उसमें खुदी राम पोस ने काफी बर चकर हिस्सा लिया और तब वे शिर्फ 15 साल के उमर के थे उन्होंने तब अनुशिलन स्रमिती नाम की एक ओर्गनाइजेशन को जोइन किया ये एक रेवुलिशनेरी ओर्गनाइजेशन थी और इ बिटिश जर्ज है किंग्स फोर्ट जो की उस समय मुझफरपूर के मेजिस्टेट थे लेकिन मुझफरपूर में ट्रांसफर होने से पहले वे बेंगॉल के एक मतलब जर्ग थे और उन्होंने रेवुलिशनेरीस के खिलाब काफी कठोर सजा सुनाए हुए थे तो इसी के चलते रेवुलिशनेरीस ने डिसाइड किया कि उनको एसेसिनेट किया जाए गया और ये काम सोफा गया खुदिराम बोस को और उनके साथ प्रफुल चाकी नाम के एक और लीडर को तो इन दोनों को सन 1908 में सोफा गया मुझफरपूर के जो डिस्टिक्ट मेजिस्ट्रेट है किंग्सफोर्ट उनको एसेसिनेट करने का काम इनको सोफा गया तो मुझफर कूल में ट्रांसफर होने से पहले मैंने पहले ही बताया कि वे बेंगॉल के एक मैजिस्ट्रेट रहे थे और उन्होंने काफी टोर्चर किया था रेवलुशनेरीस को और काफी कठोर सजा सुन किया गया था कि जो बॉम फेका जाएगा वो कोर्ट में ही फेका जाए ताकि वहां पर किंग्सफोर्ट की हत्ता की जा सके लेकिन काफी सोच विचार करने के बाद ये फैसला किया गया कि कोर्ट में काफी सिविलियंस भी रहते हैं और बॉम कोर्ट पे ना फेका जाए और बाहरी उन पर ये बॉम फेका जाएगा डेट थी अपरेल 30 1908 तो उसी दिन खुदी राम ने ये जो बॉम था वो उसी केरेज पर फेक दिया जो मतलब उनको लगा कि किंग्स फोर्ट को लेकर जा रही थी लेकिन दुरुभाग्य वस उस दिन और एक वेरिस्टर थे प्रिंज हो गई बॉस को पकड़ा गया वाइनी नामके एक रेल्वे स्टेशन से जहां पर वे 25 माइल मतलब पैदल चलकर पहुँचे थे जहां पर दूसरी तरफ चाकी ने खुद को मतलब खुद ही आत्मात्या कर ली ताकि वो बिटिश शरकार के हाथों ना लग सके तो पकड़े जाने के बाद देखिए यहां पर एक पिक्चर है कुदिराम बोस की आप देखी सकते हैं उनकी उमर कितनी कम थी यहां पर बिटिश शरकार की जो पुलिस है पुलिस ने उनको पकड़ रखा इस पिक्चर में तो जुलाई 13 1908 को क्या हुआ उनको सजा सुना दी गई यह जो हत्या थी जो केनेडी के वाइफ और डॉटर की उसके लिए तो इसके बाद जो सजा सुनाई जज ने सजा सुनते ही खुदिराम बोस हस पड़े उनको एक्ट्यूट कर दिया गया ऑगस्ट 11 1908 को और कहा जाता है कि तब भी उनके चेहरे पे स्माइल थी यानि कि वे हस्ते ह सुली पर चड़ गए यहाँ पर देखिए एक निउस्पेपर की कटिंग है जो विकिपीडिया पर फ्रीली अवेलेबल है आप लोग दे सकते हैं यहाँ पर साफ लिखा गया है कि इंडियन बॉर्म फ्रोर स्माइल ऑन स्केफॉल्ड जब उनको सुली पर चड़ाया जा रह थी तो इसके बाद एक राइटर थे जिन्होंने एक बहुत ही अच्छा सौंग लिखा है खुदिराम बोस के उपर या फिर्म को डेडिकेट किया है इसका नाम है एक पर विदाय देमा घुरे आशी जिसको इंगलिश में हम लोग कहें बीड मी गुडबाय मदर जो राइट थे उनका नाम था पितामबरदास उन्होंने यह सौंग लिखा है और यह सौंग उन्होंने खुदिराम बोस को ही डेडिकेट किया है तो अगर आप लोग सुनना चाहें यह सौंग भी यूटूब पर अवेलेबल है फ्रीली आप लोग सुन सकते हैं तो आज के इस वीडिय वीडियों में इतना ही मिलते हैं अगले वीडियों में जय हिंद।